तो मैं अपने फिल्म के बारे में क्या बता हम, सब लोग तो आप जानते ही हैं, कि अपनी फिल्म है, पूरी तर से परिवारिक है, और मेलोडी, सौंग है, अप मेरे फिल्म में हैं, और फिल्म का जितने भी कलाकार हैं, वहां शुरू की, तो मैरे फिल्म का जितने भी कलाकार लोगों ने अपना काम बहुत ही बख्पूबी निभाया है और बहुत ही अच्छा किया है है हमारे अधेश मिश्रा आज इने तो सब जानते हैं कि वोजपूरी के सूपर्विलेंद है और उनकी क्या तारीफ हो तो लाजवाब एक्टर है लाजवाब एक्टर के साथ एक अच जिषे सब्सक्राइब पना कंसेप्ट नेखिया और भावी तो कि रिस्ते हैं लेकिन अज की रेट में कुछ अलगी दिखराया इसके बारे में अब क्या कहना चाहेंगे बिल्कुल चाहेंगे अब होता क्या है कि कुछ आईसए राईटर, सिंगर, जिन लोग ने भोश्पुरी को बदनाम कर रखे उन्हें पता ही नहीं कि रिस्ते क्या होते हैं वो थोड़े से पैसे कमाने का चकर में सारे रिस्ते नादर भूल चुके हैं तो हमने थोड़े से कोशिज की है कि रिस्ते को बनाए रखे और इसते क्या होते हैं यह message जाए इसलिए हमने इस concept को बनाया देवर बिनंगना ना सुभेर आ जाएगगा इसमें मैं आपका फिल्म का इविस पॉइंट क्या है जो कि आपके फिल्म को दर्सक दिखने जाएगा बिलकुल बिलकुल यह देवर ही एक ऐसा केरेक्टर है क्योंकि देवर भावी का बहुत प्यारा होता है तो इसलिए देवर प्याधारी था यह फिल्म और इस फिल्म के मूख हमारे जो अभी नेता है यह हमारे हमारी भावी आने वाली है तो इस फिल्म के पाद भावी आएंगी और फिर तो दमाल मचे गें अभीना जी बात कर रहे हैं अम ताब जी के सांस काम करके अब क्या फिल किया वह पैसा लगा वह सामने की पीछे में पीछे में लोग जानते होंगे मैं सब से बलता कृख़ा हैं अब बहृत मजाया और हमारे कि आ जी कृटे काम करने में कांदा है अब हिल्गी ज़िय क्वेट काम करें पेसा नते म मतलब यह श्चलिकों कर लिया करो कर मौरता कुछ नहीं हो मतला पता ही अब ह anxiety . बोजपूरी में काम चल रहे हैं, कुछ हीरो, कुछ डिरेक्टर, कुछ मिल के काम के तरके, आप लोगा कमेश्टरी के बारे में कुछ ही तरक या कहना चाहेंगे? हम तो लाइप टाइम पूरेड़ा, लाइप टाइम.